नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पालक और कॉर्न के राइस। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। वैसे तो पालक काफ़ी बच्चों को नहीं पसंद आती है, पर आप इस तरह से ये Spinach corn rice उन्हें बनाकर देंगे, काफ़ी मज़ा आ जाएगा। आपको भी कुछ डिफरेंट खाकर और बच्चों को भी खिलाकर, और आसान भी है। तो चलिए इसे शुरू करते हैं बनाना। उसके लिए सबसे पहले मैंने गैस को ऑन कर लिया है, इसके ऊपर कढ़ाई रख दी है और इसमें हम डालेंगे घी। आप तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घी से बढ़िया स्वाद आएगा। गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम डालेंगे तीन कटोरी पानी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये तीन कटोरी पानी डाल दिया है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, अच्छे से एक बार मिला लेंगे और पानी को हमें गर्म कर लेना है। जल्दी गर्म करने के लिए हम इसे ढक देंगे। आप देख सकते हैं पानी को मैंने ढक दिया था तो अच्छे से गर्म हो गया। अब इसके अंदर हम डाल देंगे चावल। ये चावल को मैंने दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लिया था और जिस कटोरी से मैंने पानी डाला उसी कटोरी से दो कटोरी मैंने चावल लिए हैं। डालकर अच्छे से मिला लिए। ऐसे खुला ही हमें तेज़ आंच पर पकाना है पाँच से छः मिनट तक, जब तक इसका पानी सूख जाए। आप देख सकते हैं इसका जो पानी है पाँच से छः मिनट के बाद बस ये हल्का हल्का इस तरह से रह जाए ना, तो एक बार पहले मिला लेना है, फिर आंच को बिल्कुल स्लो कर लेना है, बिल्कुल धीमी आंच कर लेना है और इसे ढककर आपको धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं हमारे ये बढ़िया से राइस बनकर तैयार है। मैंने यहाँ पर बासमती चावल लिए, आप रेगुलर राइस या आप जो खाते हैं वो चावल इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अच्छे से मिलाने के बाद इसे ढक कर गैस को बंद करके पाँच मिनट तक ऐसे ही रख देना है। इससे क्या होगा, और चावल जो है खिले खिले होंगे, बढ़िया अंदर तक सारा फ्लेवर चला जाएगा। पर गैस को बंद ही कर देना है। जब ये बन जाए बंद कर दे, इसे ढक कर रख दें। तो देखिए पाँच मिनट के बाद देखिए कितने बढ़िया हो गए। इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब यहाँ पर मैंने ले लिए एक कप पालक, थोड़े से पुदीना के पत्ते और ये एक चौथाई कप मैंने ले लिए धनिया के पत्ते। यहाँ पर मैंने पालक को अच्छे से वॉश कर लिया है, काट लिया है और धनिया पत्ते पुदीना को भी ऐसा किया है। सबसे पहले मिक्सर में ये तीनों चीज़ें डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे, समझ लीजिए एक चौथाई कप, ढककर इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीनों को अच्छे से पीस लिया है, इसे साइड में रख देना है और फिर से अब हमें गैस को ऑन कर लेना है। मैंने वही कढ़ाई रख दी है, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बटर और बटर जले ना इसलिए हम एक चम्मच तेल डाल देंगे। दोनों गर्म हो गए तो एक चौथाई चम्मच इसके अंदर जीरा डाल दिया है। सात से आठ लहसुन को मैंने बारीक काट कर डाल दिया, वो डाल देंगे। एक बड़ा प्याज को मैंने बारीक काट लिया था, ये भी डाल देंगे। छोटे तो आप दो लें।
इसे हमें भून लेना है, ज़्यादा नहीं, बस हल्का ये पिंकिश हो जाए, यानी हल्का ये गुलाबी हो जाए, तब तक ही आपको इसे भूनना है। हल्का गुलाबी हो गया है तो जो हमने तीनों चीज़ों को पीस के रखा था, धनिया पत्ते, पुदीना और पालक, वो पीसा हुआ इसके अंदर हमें डाल देना है। अच्छे से मिलाने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे एक कप कॉर्न। तो यहाँ पर मैंने कॉर्न को अच्छे से छील कर ये सारे उसके दाने निकाल कर बॉयल कॉर्न यानी उबले हुए कॉर्न ही इस्तेमाल किए हैं। अब ये डालकर अच्छे से इसे हमें मिला लेना है। मिलाने के बाद इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक नमक हमने पहले भी डाला था चावल पकाते वक्त, तो ध्यान से डालिएगा। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अच्छे से सबको मिला लेना है। मिलाने के बाद हमारे जो पके हुए चावल है ना, वो हम इसके अंदर डालेंगे और डालने के बाद अच्छे से हमें सारी चीज़ों को मिलाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने ये बढ़िया रंग लग रहे हैं, जितने ये बढ़िया रंग लग रहे हैं ना, उतना ही खाने में आपको मज़ा आएगा। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा नींबू का रस। नींबू का रस से बहुत ही चटपटा स्वाद आता है, पर अगर आपको नहीं पसंद है नींबू का रस तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छे से इसे मिला लेंगे। तो देख सकते हैं एकदम बढ़िया से हमारे Spinach corn rice तैयार है। आप इसे कोई भी पार्टी में बनाएं, स्पेशल ओकेशन पर, इतने ये बढ़िया लगते हैं ना खाने में एकदम। जब हम खाते हैं राइस का एकदम सॉफ्ट और कॉर्न का थोड़ा सा क्रंची आता है, इतना मज़ेदार लगता है ना। तैयार है, गैस को बंद कर लिया और इसे मैंने सर्व कर लिया है। आप इसे ऐसे ही खाएं अच्छा लगेगा, दही के साथ खाएं, रायते के साथ खाएं, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगा तो इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.